मैं व्यंग्यकार manoj mokshendra एक व्यंग्य रचना के जरिए दलित समाज की ओर ध्यान आकर्षित करने वाले एक प्रसंग का उल्लेख कर रहा हूं। प्रसंग मार्मिक और रोचक है। इसमें भैंस को दलित समाज के प्रतीक के रूप में प्रस्तुत किया गया है, जबकि गाय सवर्ण समाज की द्योतक है। कथात्मक शैली में यह व्यंग्य रचना किसी संप्रदाय विशेष पर नकारात्मक कटाक्ष नहीं कर रही है। मेरी यह आत्मनिर्णीत धारणा है कि व्यंग्य, जो सबसे जनप्रिय विधा है, आम आदमी का साहित्य बने, जिसे सिर्फ मनोरंजन के रूप में न पढ़ा जाए, अपितु इसे सामाजिक सुधार के एक अभियान के रूप में स्वीकार्यता मिले। मेरी इस व्यंग्य रचना का शीर्षक है भैंस भड़ास। लीजिए पेश है इस व्यंग्य का पाठ। सो भैयों बहनों, अब भी समय है, जाग जाओ, बंद आंखें खोलकर कान पर जोर दो, क्योंकि समूचा देश भैंस रुदन से जार जार हुआ जा रहा है। वे इतनी मायूस और गमगीन होती जा रही हैं कि मगरूर इंसानों द्वारा उनकी बात न सुने जाने पर वे खटालों के दीवारों से अपना हाले दिल बयां कर रही हैं और अपना भड़ास निकाल रही हैं। वैसे नहीं तो ऐसे ही अपने मन का बोझ हल्का कर रही हैं, वरना क्या पता इस तरह बढ़ते तनाव का खामियाजा उन्हें भी भुगतना पड़ सकता है। बाकायदा इंसानों की तरह ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक और ब्रेन हैमरेज का शिकार होकर। ये तो अच्छा हुआ कि मेरा ध्यान एक बैग एक मरियल सी भैंस की गुहार की तरफ गया, जो न तो पगुरा रही थी न ही सानी चारा चबा रही थी। ऐसा तब घटित हुआ जबकि मैं सवेरे सवेरे अपने ग्वाले की खटाल में दूध लेने गया हुआ था। बहरहाल जब मैं उस भैंस के आगे खड़ा होकर उसके हाल का जायजा ले रहा था तो उसने ऐसी भरपूर नजरों से मुझे देखा जैसा कि किसी भैंस ने अब तक किसी भी इंसान को नहीं देखा होगा। यानी उसने मुझे बड़े मान मनुहार के अंदाज में देखा और जब मैंने उसके सिर पर प्यार से हाथ फेरा तो वह फफक विलख पड़ी। आंसुओं का सैलाब उसकी आंखों से उमड़कर उसके ममत्व भरे चेहरे को तर बतर करने लगा।
मेरी समझ में आ गया कि वह काफी लंबे समय से किसी अकथनीय वेदना से घुट घुट कर मर रही है और अगर अब उसकी अनदेखी अनसुनी की गई तो गजब हो जाएगा, क्योंकि उसके लिए उसके साथ उसका सारा समुदाय खड़ा हो सकता है। ऐसे में क्या होगा यह सभी जानते हैं। सारे देश में त्राही त्राही मच सकती है। उसके समर्थन में देश भर की भैंसें एकजुट होकर दुग्ध हड़ताल कर सकती हैं। हमें दूध की एक एक बूंद के लिए मोहताज बना सकती हैं। यह तो सर्वविदित है कि इस नारी जागरण के दौर में हमारी मम्मियों की जिम्मेदारी अस्पतालों के सर्व सुविधा संपन्न वार्डों में सिर्फ बच्चे जनने तक ही सीमित रह गई है। बच्चे को दुग्धपान कराने के आदिम रिवाज से वे पहले ही तौबा कर चुकी हैं। सो दूध मुहैया कराने का जिम्मा तो इन्हीं भैंस माताओं का है। चुनांचे मैंने उस दुखी भैंस के दुख की वजह जानने के लिए उसको पूरे स्नेह भाव से पुचकारा चुमकारा। मेरी आत्मीयता से अभिभूत होकर उसकी घिघी बंध गई और वह काफी देर तक हकलाती रही। लेकिन जब मैंने यह वचन देते हुए उसको ढांढस बंधाया कि मैं तुम्हारे दुखों का निवारण करने में कोई कोताही नहीं बरतूंगा, तो वह सामान्य होकर रभाने लगी। हम भैंसे सदियों से इंसान को अपना दूध पिला पिला कर उसे पालती पोसती रही हैं, लेकिन हमें हमेशा उसकी हिकारत ही मिली है। मैं आश्चर्य से बोल उठा, ऐसा कैसे हो सकता है? हमारा पूरा समाज प्राचीन काल से तुम्हें माता का दर्जा देता आ रहा है। जरा अपने शब्दों पर फिर से ध्यान दो। तुम माता का दर्जा हमें नहीं देते। तुम्हारा समाज हमेशा हमारा उपहास उड़ाता रहा है। तुम लोग हमेशा हमें निर्बुद्धि, जड़ और बेवकूफ साबित करने पर तुले रहते हो। उसकी आवाज में एक आक्रोश था। उसकी बात मेरी समझ में नहीं आ रही थी। मैंने कहा, मुझे सारी बातें खोल कर समझाइए, आखिर आप किस कारण इतनी पीड़ित हैं? उसने अपनी आंखें मेरे चेहरे पर टिका दी। सुनो, इस देश में हमारे साथ बड़ा भेदभाव किया जाता है। हमारे साथ तुम लोग वैसा ही बर्ताव करते हो जैसे कि तुम्हारे समाज में दलितों के साथ किया जाता है। मैंने अपराध बोध से अपना सिर झुका लिया। उसने दोगुनी शक्ति से अपनी बात जारी रखी। तुम लोगों ने हमारे समुदाय को अपने भौड़े गाली गलौच में शामिल कर रखा है। भद्दे भद्दे मुहावरों और लोकोक्तियों से जोड़ रखा है। किसी भले मानस को भैंस पुकार पुकार कर उसकी शराफत और अकलमंदी का मखौल उड़ाते हो। तुम किसी गाय के आगे बीन बजाकर देखो, वह भी पगुराएगी। वह बीन के सुर में सुर मिलाकर गाने नहीं लगेगी। किसी बावले इंसान की तुलना क्यों नहीं गाय की मोटी खाल से करते हो? क्या सिर्फ़ हम भैंसों की ही मोटी खाल होती है? सबसे मोटी खाल तो हाथी की होती है। फिर तुम क्यों नहीं कहते कि फला आदमी को कुछ भी समझ में नहीं आता, उसकी हाथी जैसी मोटी खाल है? मैं उसकी झाड़ सुनते हुए पसीने से भींगता जा रहा था, लेकिन मैं अपना माथा भी नहीं पकड़ सकता था, क्योंकि ऐसा करने से वह समझती कि मैं उसकी फिजूल बातों से बोर हो रहा हूँ और उससे येन केन प्रकारेण कन्नी काटना चाहता हूँ। ऐसे में बिला शक वह मुझ पर हमला भी बोल सकती थी। लिहाजा मैं पूरी तरह उसकी बात पर गौर फरमाने का अभिनय कर रहा था। मैंने खुशामदी लहजे में कहा, सचमुच आपका समुदाय हम इंसानों की इतनी ज्यादतियाँ सहता रहा है कि अब कोई प्रायश्चित करना भी नामुमकिन सा लगता है। मेरी टिप्पणी पर वो भावुक उठी। इतना ही नहीं, मानव समाज ने हमें सदियों से अशुभ वर्ग में बैठा रखा है। अगर हम किसी मनुष्य के सपने में दिखाई दे जाएँ तो वह इसे बड़ा अपशकुन मानता है। मतलब यह कि उसके घर में किसी निकट संबंधी की मृत्यु होने वाली है। इसी बुरे विचार से उसने हमें मृत्यु के देवता यमराज की सवारी के रूप में मान्यता दे रखी है। अगर पौ फटते किसी आदमी की नज़र हम पर पड़ जाए तो वह इसे बेहद अशुभ और अपशकुन मानकर वापस घर लौट जाता है। उसकी सिसकियाँ हिचकियों में बदल गई। मेरा मन बड़े आत्मग्लान से भर गया। मैं मन ही मन बड़ी उदारतापूर्वक अपने स्वार्थी मानव समाज को कोसने सरापने लगा। मैंने कहा, भैंस माताजी, अब क्या बताऊँ? आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है। मेरा वश चलता तो आपको हर जगह उसी रूप में स्थापित करता जिस रूप में गौ माता को स्थापित किया गया है। ग्रंथों, धर्मों, मंदिरों आदि में आपकी तूती बुलवाता।
उसने सिर हिला हिला कर अपने चेहरे पर जमा आंसुओं को झटका, फिर ज़ोर ज़ोर से हुंकारने लगी। अब देखो, मंदिरों में गाय बैलों की ही मूर्तियाँ स्थापित की गई हैं, हम भैंसों की नहीं। शिवालयों में गौ प्रजाति के नंदी नामक बैल को शिव जी के सवारी के रूप में स्थापित किया गया है। यज्ञ अनुष्ठान में पाखंडी पुजारी हमारे ही दूध को गाय का दूध पुकार कर इससे सारे पवित्र कर्म का निष्पादित करता है। हमारे ही मल को गाय का गोबर मानकर पूजा स्थल की लिपाई पुताई करता है और उसे पवित्र बनाता है। लेकिन कभी उसे यह कहते हुए नहीं सुना गया कि गोबर तो विरले ही मिल सकेगा, चलो भैंस के भोबर से ही काम चला लें, भोबर भी उतना ही पवित्र है जितना गोबर। कुछ पल रुककर उसने सांस ली और नाद में मुंह डालकर एक और चारा चबाया। तब मैंने उसे ध्यान से देखा। उसकी आंखों में विषाद का धुंध छंट रहा था, क्योंकि मैंने उसकी भड़ास निकलवाने में पूरी मदद की थी। प्रत्युत्तर में वह भी मुझे बड़े ममत्व से निहार रही थी, क्योंकि उसे मुझ जैसा एक हमदर्द जो मिल गया था। कुछ सोचते हुए उसकी आंखें लाल हो गई। उसने आगे कहा, हम भैंसों का नाम लेना तो उतना ही अशुभ माना जाता है जितना किसी वानर, दैत्य या तुम्हारे समाज में किसी दलित जाति का। मनुष्य घोर पाखंडी है, क्योंकि उसका कोई भी काम हम भैंसों के दूध के बगैर नहीं चल सकता, इसलिए वह हमारे दूध से कोई परहेज नहीं करता। वह हमारे स्तन में दूध का एक बूंद भी हमारे बच्चों के लिए नहीं छोड़ता। अरे वह हमें कृष्ण वर्ण का होने के नाते शूद्र घोषित करके खुद से किनारा क्यों नहीं कर लेता? वह बड़े गुस्से में लाल पीली हुई जा रही थी। तभी हम दोनों के बीच वार्तालाप में रुकावट सी आ गई। अभी वह अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाई थी कि ग्वाले ने मुझे आवाज लगाई, बाबूजी, अरे आप वहां उस भैंस के आगे क्या कर रहे हैं? उससे ऐसे बतिया रहे हैं जैसे कि वह आपकी कोई रिश्तेदार हो। फिर ग्वाला मुझे एक किनारा एक किनारे करते हुए उसकी नाद में सानी चलाने लगा। उसने फिर कहा, बाबूजी, आपके ऑफिस का टेम भी हो रहा है, आपके डिब्बे में मैंने दूध डाल दिया है, फटाफट घर को जाइए, खड़े खड़े भैंस के आगे बीन बजाने से धर्म कर्म नहीं चलेगा। उसके इस बर्ताव पर भैंस ने मेरी ओर बड़े गुस्से और शिकायताना अंदाज में देखा। उसने मुझसे इशारे से कहा, क्या मैं अपनी पैने सींगों सींगों से इस बदतमीज का काम तमाम कर दूं?
मैंने उसे आंखों ही आंखों में सख्त हिदायत दी कि ऐसा कभी मत करना, अन्यथा तुम्हारे भैंस समाज को और घृणा से देखा जाने लगेगा। मैं पूरी मेहनत मशक्क़त से तुम्हारे समाज को वाजिब ओहदा दिलाने की कोशिश करूंगा और यहाँ मैं लिखित रूप में अपने देशवासियों के सामने पूरे भैंस समाज की ओर से पहली अर्जी दे रहा हूँ।